नमस्ते बच्चों, स्वागत है आपका फिर से हर घर पाठशाला और जियो टीवी की इस नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में चौथी कक्षा के लिए हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम में से तीसरा अध्याय किरमिच की गेंद पढ़ने जा रहे हैं। ये कुछ दोस्तों की कहानी है जो कि किरमिच की गेंद से खेलते हैं और उनकी गेंद बाद में गुम हो जाती है, फिर आपस में वो लड़ाई झगड़ा या वाद विवाद करते हैं। तो आइए आगे देखते हैं कि इस, इस पाठ में आगे क्या होता है। तो गर्मियों की छुट्टियां थी। दोपहर के समय दिनेश घर में बैठा कोई कहानी पढ़ रहा था। तभी पेड़ के पत्तों को हिलाती हुई कोई वस्तु धम से घर के पीछे वाले बगीचे में गिरी। तो गर्मियों की छुट्टियां थी, दोपहर के समय दिनेश घर में बैठा कोई कहानी पढ़ रहा था। तभी पेड़ के पत्तों को हिलाती हुई कोई वस्तु धम से घर के पीछे वाले बगीचे में गिरी। दिनेश आवाज से पहचान गया कि वो वस्तु क्या हो सकती है। तो दिनेश को पता चल गया कि वो वस्तु क्या हो सकती है। वह एकदम से उठकर बरामदे की चिक सरकाकर बगीचे की ओर भागा। वह एकदम से उठकर बरामदे की चिक सरकाकर बगीचे की ओर भागा। तो चिक एक तरह का पर्दा होता है जो कि हम बांस की लकड़ियों से बनाते हैं या फिर अन्य तरह की लकड़ियों से बनाते हैं। तो वो चिक को सरकाकर बगीचे की ओर भागा। अरे अरे बेटा कहाँ जा रहा है? अरे अरे बेटा कहाँ जा रहा है? बाहर लू चल रही है। अरे अरे बेटा कहाँ जा रहा है? बाहर लू चल रही है। तो लू एक तरह की हवा होती है, गर्म हवा को हम लू कहते हैं। गर्मी में जब हवाएं चलती हैं और हवा भी उसमें किस तरह की ठंडक नहीं होती तो उसको हम लू कहते हैं और उससे हम बीमार भी हो सकते हैं। दिनेश की माँ मशीन चलाते चलाते एकदम जोर से बोली, क्या बोली? अरे अरे बेटा कहाँ जा रहा है? बाहर लू चल रही है। दिनेश की माँ मशीन चलाते चलाते एकदम जोर से बोली, पर तू जो दिनेश है वो रुका नहीं, परंतु दिनेश रुका नहीं। उसने पैरों में चप्पल भी नहीं पहनी, वो नंगे पैर ही दौड़ गया। जून का महीना था, जून का महीना था। धरती तवे की तरह तप रही थी, जैसे आ, हम आटा गूंदते हैं फिर उसकी रोटी बनाते हैं और उसके बाद जब उसको हम तवे पे डालते हैं पकाने के लिए तो तवे की गर्मी कैसी होती है आग लगने से, वैसे ही धरती तवे की तरह तप रही थी। अगर हम थोड़ा सा पानी कर डालें तवे पे तो वो किस तरह से भाप बन जाता है, और अगर उसी तरह से अगर धरती पे भी पानी डाला जाता तो वो भी भाप ही बन जाता। पर दिनेश के पैरों के जलने की भी चिंता नहीं थी। पर दिनेश को पैर के जलने की भी चिंता नहीं थी। दिनेश को इतनी जिज्ञासा थी उस चीज़ को जानने की कि उसको अपने पैरों की भी चिंता नहीं थी। वो जहाँ से आवाज़ आई थी उसी ओर भाग चला, क्योंकि वो धम से घर के पीछे वाले बगीचे में जिसकी गेंद गिरी थी, गेंद थी या पता नहीं क्या वस्तु थी, तो धम से आवाज़ जब आई थी वो उसके पास ही भागता चला गया। ना उसने अपनी माँ की सुनी और ना ही उसको गर्मी महसूस हुई। सामने की क्यारियों में भिंडियों के ऊंचे ऊंचे पौधे थे। सामने की क्यारी में भिंडियों के ऊंचे ऊंचे पौधे थे। एक ओर सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। सामने की क्यारी में भिंडियों के ऊंचे ऊंचे पौधे थे। एक और सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। क्यारियों के चारों ओर हरे हरे केले के वृक्ष लहरा रहे थे। क्यारियों के चारों ओर हरे हरे केले के वृक्ष लहरा रहे थे। तो क्यारी क्या होती है? हम क्यारियां लगाते हैं फल सब्जियों को उगाने के लिए। सब्जियों को उगाने के लिए हम क्यारियां लगाते हैं, जैसे कि सीढ़ी नुमा छोटी छोटी हम आ, मिट्टी की ढेले बना देते हैं और उसमें हम लंबे लंबे उसमें हम सब्जियां लगाते हैं। तो सीताफल होता है और उसकी बेल लगी होती है। जैसे बेल पे आ, ककड़ी लगती है, घिया लगता है और भी बहुत सारी चीज़ें बेल पे लगती हैं, अंगूर लगता है। उसी तरह सीताफल भी एक पौधा होता है जो कि बेल पे लगा हुआ था और सीताफल की बेल फैली हुई थी। क्यारियों के चारों ओर हरे हरे केले के वृक्ष लहरा रहे थे। तो वहाँ पे जो क्यारियाँ थी उसके चारों ओर केले के हरे हरे वृक्ष लहरा रहे थे। हवा चली होगी और शायद उस हवा में वो केले के वृक्ष लहरा रहे होंगे। दिनेश ने जल्दी जल्दी भिंडियों के पौधों को उल्टना पलटना आरंभ किया। दिनेश ने जल्दी जल्दी भिंडियों के पौधों को उल्टना पलटना आरंभ किया। तो वो उस चीज़ की खोज में उसने जल्दी जल्दी वो जो भिंडी के पौधे वहाँ पे लगाए हुए थे उनको उन्होंने उल्टना पलटना आरंभ किया।
जब वहाँ कुछ नहीं मिला, जब वहाँ कुछ नहीं मिला तो उसने सारी सीताफल की बेल थी वो छान मारी। अब भिंडियों के पौधों में भी दिनेश को वो धम से गिरने वाली चीज़ नहीं मिली। तो क्या कहा गया कि अब वहाँ पे एक सीताफल की बेल थी, वो भी उसने छान मारी। बराबर में ही घूस ने गड्ढे बना रखे थे। तो एक जानवर है, उसने गड्ढे बना रखे थे। ढूंढते ढूंढते जब उसकी निगाह, ढूंढते ढूंढते जब उसकी निगाह उधर गई, निगाह का अर्थ क्या होता है? निगाह का अर्थ नज़र पड़ना, देखना किसी चीज़ को। ढूंढते ढूंढते जब उसकी निगाह उधर गई तो उसने देखा कि गड्ढे के ऊपर ही एक बिल्कुल नई बिल्कुल नई चमचमाती किरमिच की गेंद पड़ी है। तो ये गेंद आप सामने, आप अपने सामने देख रहे हैं। किरमिच एक तरह का कपड़ा होता है और उस कपड़े की गेंद उस गड्ढे में पड़ी हुई थी। अब दिनेश ने हाथ बढ़ाकर गेंद उठा ली। दिनेश ने हाथ बढ़ाकर गेंद उठा ली। लगता था जैसे किसी ने आज ही बाज़ार से खरीदा है। तो उसने उसे क्या किया होगा? तो उसको हम आने वाले पाठों में पढ़ेंगे। ये भाग एक था। अब इसको थोड़ा सा रिकैप यानी कि थोड़ा सा फिर से पढ़ लेते हैं इसके कुछ कुछ भाग को। तो छुट्टियों में जब दिनेश घर में बैठा हुआ था, कहानी पढ़ रहा था, तो उसे अपने घर के पीछे बगीचे में धम की आवाज़ सुनाई दी। और दिनेश को लग तो गया था कि वो क्या हो सकता है, लेकिन उसे वो जानना था, इसलिए वो भाग गया। गर्मी बहुत थी, जून का महीना था, लू चली हुई थी। माँ ने रोका कि बेटा कहाँ जा रहे हो, लेकिन वो नहीं रुका और जहाँ से आवाज़ आई थी वो वहाँ चला गया। उसने क्यारियों में भिंडी के ऊँचे ऊँचे पौधे देखे, उसने भिंडी के पौधों को पलटा और साथ में सीताफल की बेल भी लगी थी। बेल घनी थी, बेल को भी उसने छान मारा और उसने आगे जब निगाह बनाई तो घूस ने जो गड्ढे बनाए हुए थे, जब उसने उसको, उसकी नज़र वहाँ पे गई तो वहाँ उसे नई चमचमाती किरमिच की गेंद दिखी। दिनेश ने वह गेंद हाथ बढ़ाकर उठा ली।
लगता था जैसे किसी ने उसे आज ही बाज़ार से खरीदा हो और उसने उसे क्या आगे क्या किया होगा उसको हम आगे वाले अध्याय में पढ़ेंगे। और इस भाग में इतना ही। आपने वीडियो को देखा, वर्कशीट को ज़रूर हल करें। तो इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं इस पाठ के अगले भाग में। आ, तब तक के लिए आप पढ़ते लिखते रहिए, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, बार बार हाथ धोते रहिए और कोरोना से बचिए।